देखिए देश का चुनाओ हो रहा है। देश के चुनाओ के लिए सांगसद और सभी दलों के नेता अपनी अपने बात जनता के बीच में रखते हैं। और जनता उसमें से सांगसद के रूप में देश के लिए चुनती है। पिछले दस बरसों में यानि 2014 और 2019 में भारत में अभूतपुरु कारे होने के वज़ा से आदर्णिया नरेंद्र भाई मोदी के नित्रूत में सरकार बनी और देश भर में सांगसदों को देश की जनता ने चुना। 2019 के बाद 2024 का यह चुनाव हो रहा है। और इस चुनाव में भी निश्पक्षता के साथ चुनाव हो जहां भारतिय जनता पाटी पक्षधर है। वही चुनाव आयोग भी निश्पक्षता के साथ चुनाव कराए या सुनिश्चित करना चुनाव आयोग का कारे है। इसमें राजनितिक दल कोई भी हो जदि इस तरह के बैभार या इस तरह के आचरन अपनाते हैं। तो उसकी लोग तंत्र में कोई अस्थान नहीं है और जो आपने बात कहा वह निंदनिय है कि कोई भी दल का प्रतिनिति जदि अपनी बातों को कहने के लिए जनता से संबाद करता है। तो राजनितिक प्रतिदोंदिता के कारण उनके उपर में हमला होता है जंडे देखाने का कोशिश करते हैं। मैं समझता हूं कि देश की जनता और वेस्ट बेंगॉल की जनता भी इस बात को समझ रही है कि किस तरह के हतकंडे अपना करके यहां लोग देश के लिए चुने जाने वाले सरकार के लिए भी बाधित करने का कोशिश कर रहे हैं। भारतिय जनता पार्टी ने अपने कारेयों के बल पर देश भर में आम नागरिकों तक पहुँचने का काम किया है। और पुना भारतिय जनता पार्टी की सरकार बने आदर्णिय नरेंद्र भाई मोदी के नेतरुत में यह देश चाहता है। और इसलिए बाखी लोगों की परेशानी बढ़ रही होगी क्योंकि जो लोको प्रियता आधर्णिया नरेंदर भाई मोदी की है जो भारतिय जनता पार्टी ने अपने विचारों के माध्यम से लोगों के बीच में जगा बनाई है उसको देख करके स्वभाविक रोप से